हेलो नमस्कार दोस्तों। हाँ मेरे चैनल Healthcare Education में आपका स्वागत है और मैं आज आपके लिए एक सर्जरी का टॉपिक लेके आया हूँ, जनरल सर्जरी का। हाँ, तो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और video को लाइक कर लें। और एक ऐसा टॉपिक है, आप ये देख रहे होंगे ये क्या दिख रहा है, है क्या चीज़, इसमें कुछ हेयर है, स्किन है, टीथ हैं, कुछ बोन दिख रही हैं आपको, है क्या चीज़। तो इसके बारे में मैं आज आपको बताऊंगा। ये एक फीमेल रिप्रोडक्टिव का एक प्रॉब्लम है जिसे Dermoid cyst कहते हैं। तो ये ओवरी में होती है और नॉर्मली ये जो है रिप्रोडक्टिव एज में होती है, चाइल्ड बियरिंग पीरियड में, ठीक है, और चाइल्ड में भी कभी-कभी हो जाती है। तो देखिए इसकी डेफिनेशन देखते हैं। Dermoid cyst of the overy a bizarre tumour usually benign. ये एक, एक डर्मॉइड की सिस्ट, सिस्ट जो है एक ओवरी का ट्यूमर है, बिजायर ट्यूमर है जो यूजुअली बेनाइन होता है, ठीक है, बेनाइन ग्रोथ होती है। That very that typically consist a diversity of tissue including hair, teeth, bone, thyroid E T C, ठीक है। तो इसमें आ, ऐसे ऐसे सेल होते हैं जो हेयर्स को बना देते हैं, बोन को बना देते हैं, थायराइड के सेल को बना देते हैं, इस तरह के और भी आ, कई सारे सेल। तो ये कौन सा सेल होता है? Totipotential germ cell. Totipotential means है मल्टीपोटेंटियल, ठीक है। जब एक बेबी इंट्रायूटेराइन लाइफ में आ, बन रहा होता है या फॉर्म हो रहा होता है तो ये जो है मल्टीपोटेंट सेल ही बच्चे को जो है डेवलप करते हैं, सारे सेल्स को बनाते हैं। तो उस कुछ सेल उस समय छूट जाते हैं तो वही बाद में ग्रो करने लगते हैं और इस तरह की चीज़ें टीथ, थायराइड सेल्स, हेयर ये जो है फॉर्म करने लगते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, primary oocyte that is related with in egg, ठीक है। तो जो प्राइमरी ऊसाइट हैं तो उन उनके साथ ही ये रहते अटैच रहते हैं और ये कभी भी एक्टिवेट होने पे सिस्ट बना देते हैं। तो सिम्टम्स इसमें क्या आते हैं? सिम्टम्स इसमें आते हैं ओवेरियन सिस्ट, जो ovarian dermoid cyst, if that cyst और ग्रोन लार्ज इनफ, ठीक है। जो ग्रोन होता है फीमेल का, ग्रोन मीन्स यहाँ पे ग्रोन जो होता है जहाँ बेल्ट को बांधते हैं या जो हम पैंट पहनते हैं उसको बांधते हैं तो वो ग्रोन होता है, तो वहाँ पे लार्ज महसूस होता है और जिस साइड में होती है वो उसी साइड में पेल्विस में लार्ज फील होता है, ठीक है, और पेन होता है, ठीक है। जिस साइड में होती है उस साइड में पेन महसूस होता है और उसकी जो मेंसेस होती हैं वो इरेगुलर हो जाते हैं।
ठीक है, तो अब देखते हैं इसका कॉज क्या है, ये बनती कैसे है। तो an एवो ovarian tumour cyst a dermoid cyst that grow another organs form during embryonic development, it including skin cell and uh, other tissue and gland sold in the layer of baby skin not be around the internal organ. तो जब एम्ब्रियोनिक स्टेज होती है, जब बच्चा बनता है, तो ये मल्टीपोटेंट सेल जो है और ये सारी चीज़ को बनाते हैं, तो उसमें से कुछ सेल्स जो छूट जाते हैं और बाद में आफ्टर बर्थ के जो है डेवलप कर जाते हैं। तो इसको डायग्नोज कैसे करेंगे? सीटी स्कैन करा लेंगे, एमआरआई करा लेंगे और ट्रांसवेजाइनल अल्ट्रासाउंड करा लेंगे, टीवीएस जैसे बोलते हैं, और पेल्विस एग्जामिनेशन से। तो आइए चलो देखते हैं इसका ट्रीटमेंट। तो causative treatment in children girls, ठीक है, तो छोटे बच्चे होती हैं तो उनको हम ऑपरेशन नहीं कर सकते और सर्जरी नहीं कर सकते, तो अगर छोटा होता है तो उसके लिए हम कॉजेटिव ट्रीटमेंट देते रहते हैं, जिससे कि वो एक क्योंकि एक माँ बन सके और उसको फैमिली प्लानिंग की ज़रूरत होती है, तो तब तक फैमिली प्लानिंग नहीं होती तो तब तक कंप्लीट नहीं होती, तब तक हम पॉजिटिव ट्रीटमेंट देते हैं। और पर जब हमें लगता है कि शायद ज़्यादा बढ़ गया है तो कभी-कभी हम एडल्ट या और चिल्ड्रन में भी ये कर देते हैं। तो adult and female, adult and old females surgically remove by laparotomy and laparoscopy. तो जो फीमेल्स एडल्ट हैं, ओल्ड ओल्ड फीमेल हैं, जिनकी फैमिली कंप्लीट हो गई होती है, तो उस समय तो हम इसको टोटल रिमूवल कर देते हैं, ठीक है, बाई लेप्रोटॉमी मतलब ओपन सर्जरी एंड लेप्रोस्कोपी। तो एक स्कोप डाल के जो है छोटा सा चीरा लगा के करते हैं, ठीक है। और कुछ फीमेल जो एडल्ट होती हैं उनकी फैमिली कंप्लीट नहीं होती है, उनकी अगर dermoid cyst अभी ज़्यादा बड़ी नहीं है तो हम पॉजिटिव ट्रीटमेंट दे करके और
Hello, Moto.
Positive treatment दे करके उनको फैमिली प्लानिंग कराते हैं और उसके बाद इसको हम रिमूव करते हैं। आज ये देखते हैं अब इसकी कॉम्प्लिकेशन क्या हो सकती हैं। तो the cyst can also lead to twisting of ovary, torsion, ovarian torsion can affect blood flow of the ovary and this may be affect ability to pregnant.
ability to pregnant. ठीक है, तो अगर इसमें ट्विस्टेड हो गया, अगर ये ट्विस्टेड ट्विस्टिंग अगर अंदर ट्विस्टिंग हो गई तो वहाँ उससे क्या हुआ कि ओवरी की जो ब्लड सप्लाई रुक जाएगी, जिससे जिससे कि फीमेल में जो है प्रेग्नेंट होने की क्षमता कम हो जाएगी और वो प्रेग्नेंट नहीं हो सकती। और अगर ये रैप्चर कर गई तो उसके अराउंड जो है ओवरी के अराउंड जो जो भी टिश्यू होते हैं उनमें इन्फेक्शन होता है। तो मैंने ये आपको बताया dermoid cyst के बारे में, ये जनरल सर्जरी का क्वेश्चन आता है। तो अगर आपको मेरी ये video अच्छी लगी है और आप चाहते हो इसको कोई और भी इसको इससे किसी की हेल्प हो तो मेरी video को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए my channel. नमस्कार, आगे मैं आपके लिए ऐसी ही video लेके आता रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा लीजिए जिससे कि आपके पास नोटिफिकेशन आता रहे।